Why power sharing is desirable? Power sharing क्यों ज़रूरी है? हर किसी का की विश क्यों है कि पावर शेयरिंग होनी चाहिए? There is a two sets of reason. यहाँ दो रीज़न है पावर शेयरिंग के। The first is reduce the possibility of conflicts. सबसे बड़ी बात कि जितने भी सोशल ग्रुप्स होते हैं अगर हम उनमें पावर शेयरिंग कर दे, जैसे हमने बेल्जियम के मॉडल में देखा कि उन्होंने जर्मन, फ्रेंच और डच सबको इक्वल अपॉर्चुनिटी दे दी, इक्वल पावर शेयरिंग दे दी, जिससे वहाँ पर होने वाले कॉन्फ्लिक्ट्स की पॉसिबिलिटीज़ कम हो गई। The second thing is power sharing is good way to ensure the stability of political order. Second thing ये है कि पॉलिटिकल ऑर्डर्स को स्टेबिलिटी मिलनी शुरू हो जाती है। जस्ट सपोज हम बेल्जियम का मॉडल समझते हैं, वहाँ पर, अ, डच, फ्रेंच और जर्मन तीनों कम्युनिटीज़ को पावर दे दी गई। अगर वहाँ कोई भी ऑर्डर पास किया जाता है या नया एक्ट बनाया जाता है तो तीनों कम्युनिटीज़ के जो मेन लीडर्स हैं उन उस एक्ट से इंश्योर होंगे कि हाँ ये ठीक है, हमारी कम्युनिटी इससे ओके रहेगी। तो जब उसे इम्पोज किया जाता है लोगों के ऊपर, जब उसे इम्पोज किया जाता है सिटीजन्स पे, तो वहाँ पर कॉन्फ्लिक्ट्स होने के चांसेस कम होंगे। और जो भी पॉलिटिकल ऑर्डर एक्ट या जो लॉ होता है उसको हम क्या कहेंगे, पॉलिटिकल ऑर्डर। तो जो भी पॉलिटिकल ऑर्डर होता है उसको हमें एक तरीके से स्टेबिलिटी मिल गई। ऐसा नहीं है कि आज हमने लॉन्च किया, आज हमने इंश्योर किया, इनेक्ट किया और पता चला कि बहुत ज़्यादा राइट्स होने लगे या लोगों ने नापसंद किया और फिर से हमें उसमें चेंज करने पड़े या इम्प्लीमेंट्स करने पड़े। तो इसलिए दो मेन रीज़न है पावर शेयरिंग के। The first thing, reduce the conflicts, जो लड़ाइयाँ हैं उनको कम करने के लिए काम आता है। And the second thing is कि जो पावर ऑर्डर्स हैं, जो पॉलिटिकल ऑर्डर्स हैं, उनकी स्टेबिलिटी को ये समझाने की कोशिश करता है या स्टेबल करता है उस कंट्री में। Imposing the will of majority community over other may look like a attractive opinion in the short run. अगर हम देखें कि मेजॉरिटी जो कम्युनिटी है वो, अ, अपने जो, अपने जो लॉज हैं या अपने जो ओपिनियंस हैं वो पूरी, पूरे देश पे, पूरे माइनॉरिटीज़ पे, सबके ऊपर इम्पोज कर रही है। ये थोड़ी देर तो देखने में अच्छा लगेगा, लेकिन अगर हम बात करें for the long run undermines the unity of the nation. लेकिन धीरे-धीरे हम देखेंगे कि ये जो, अ, यूनिटी है नेशन की वो ख़त्म हो रही है। जैसा हमने श्रीलंका के मॉडल में देखा कि शुरू में तो सबने सोचा शायद सिन्हालेस जो हैं वो अभी हमारे बात मानेंगे या आगे हमारे बारे में कुछ सोचेंगे, लेकिन धीरे-धीरे श्रीलंकन तमिल्स को लगने लगा कि नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होगा और जो उनका नेशन है वो धीरे-धीरे अंडरमाइंस, थोड़ी-थोड़ी, थोड़े-थोड़े कॉन्फ्लिक्ट्स स्टार्ट हो गए। Uh, tyranny of the majority is not just Oppressive for the minorities. ऐसा नहीं कह सकते हैं कि ये जो आ, जो ये अत्याचार हो रहा है, टायरनी मीन्स जो अत्याचार हो रहा है मेजॉरिटी के लोग जो माइनॉरिटीज़ पे कर रहे हैं, इसमें सिर्फ माइनॉरिटीज़ का लॉस है, ऐसा नहीं कह सकते। If often brings ruin to the majority as well. हमने श्रीलंका में देखा कि there is a given a line कि जहाँ पे लिखा गया था कि दोनों कम्युनिटीज़ के लोगों में हज़ारों लोग मारे गए, किल्ड थाउजेंड पीपल। तो इसका मतलब अगर आप माइनॉरिटीज़ को परेशान करोगे या उनको पावर शेयरिंग नहीं दोगे तो माइनॉरिटीज़ के साथ साथ मेजॉरिटी की भी आ, की भी जो हार है वो तय है, या फिर जो परेशानियाँ हैं वो सिर्फ माइनॉरिटीज़ को नहीं आएँगी बल्कि मेजॉरिटीज़ को भी आएँगी। There is a second deeper reason why power sharing is good for the democracies. First reason is reduce the conflicts and, uh, political order should be stable. Okay. The second deeper reason is power sharing is very spirit of democracy. अगर हम डेमोक्रेसी अपनी कंट्री में स्टेबल कर रहे हैं, इम्पोज कर रहे हैं, तो पावर शेयरिंग अपने आप ही एक इंपॉर्टेंट फैक्टर बन जाता है डेमोक्रेसी का। Uh, A democratic rule involves sharing power with loose effects by its exercise and who have to live with its effects. Democratic rule involve करने का मतलब है कि हमें पावर शेयर करनी पड़ेगी, नहीं तो अगर हम पावर शेयर नहीं करेंगे तो फिर डेमोक्रेसी का मतलब क्या है? फिर तो वो, अ, जो अदर, अ, रूल ऑफ, अ, पावर होते हैं वैसे ही वो शेयर, अ, शेयर होगा। जैसे कि अगर हम कहें कि मोनार्की सिस्टम है या, अ, एरिस्टोक्रेटिक सिस्टम है, वो फिर वही सिस्टम रह जाएगा, है ना। तो इसलिए पा-, डेमोक्रेटिक रूल होने का मतलब है कि अपने आप पावर शेयरिंग आ जाएगी। People have a right to be consulted on how they are to be governed. People के पास खुद राइट होता है कि वो कंसल्ट करें गवर्नमेंट से कि उनको किस तरीके की रूल्स और रेगुलेशंस में रहना है। A legitimate government, legitimate means legal government. A legitimate government is one where citizens through participation acquire a stake in the system. हम एक लीगल गवर्नमेंट डेमोक्रेसी उसको कहते हैं जहाँ पर सिटीजन्स अपना पार्टिसिपेशन थ्रो करते हैं। और कैसे थ्रो करेंगे? By the voting, by the elections, है ना, by the choose their own leader. तो इसलिए हम पावर शेयरिंग इसलिए ज़रूरी समझते हैं डेमोक्रेसी में। Let us call the first set of reason prudential and the second is moral. जो हमने दो अभी रीजंस पढ़े हैं उनमें से पहले को हम बोलते हैं प्रूडेंशियल रीजन, इंपॉर्टेंट रीजन, और सेकंड को बोलेंगे ये एक मॉरल रीजन है, मतलब ये तो नैतिकता के तौर पर हमको करना ही चाहिए। While prudential reason stress that power sharing will bring out better outcomes, moral reasons emphasize the very act of power sharing is as valuable. अगर हम प्रूडेंशियल रीजन को देखते हैं कि ये एक बेटर आउटकम लाने के लिए अच्छा है, तो हम मॉरल, अ, जो रीजंस हैं उनको भी इस तरीके से सो-, समझते हैं कि ये पावर शेयरिंग को वैल्यूएबल बनाता है। That's why everyone, uh, find the power sharing as desirable.
There is a given a story and then afterward the last paragraph is form of power sharing. In our next video we continue with the form of power sharing.